भाजपा की जांच कमेटी पहुंची ग्राम छुईहा, मृतक किसान के परिजनों से की मुलाकात। किसान की आत्महत्या से गरमाई छत्तीसगढ़ की राजनीति। पूर्व गृह मंत्री सहित महासमुंद सांसद रहे उपस्थित। राज्य शासन से की 50 लाख की सहायता की मांग। ग्राम छुईहा के किसान कन्हैया लाल सिन्हा के आत्महत्या के मामले में भाजपा द्वारा गठित जांच कमेटी कल मृतक किसान के परिजनों से मुलाकात करने के लिए उनके गांव पहुंची, जहां उन्होंने स्वर्गीय श्री कन्हैया लाल सिन्हा के परिजनों से मुलाकात की और वस्तु स्थिति का जायजा लिया। साथ ही शोक संतप्त परिवार के लिए राज्य सरकार से 50 लाख रुपए का मुआवजा तथा एक सदस्य को नौकरी देने की मांग की। वहीं भाजपा प्रवक्ता संदीप शर्मा ने इस मामले में न्यायिक जांच की मांग राज्य सरकार से की है। बता दें, ग्राम छुईहा पहुंची इस जांच कमेटी के सदस्यों में पूर्व गृह मंत्री ननकी राम कंवर, महासमुंद सांसद चुन्नीलाल साहू सहित भाजपा के कद्दावर नेता शामिल रहे। आइए इस विषय में बात करते हैं जांच कमेटी में शामिल भाजपा के नेताओं से।
ये बहुत दुखद घटना है कि हमारा एक किसान साथी जो है असमय हम सबको छोड़ करके चला गया। आज हम उस परिवार के पास आए हैं और परिवार बहुत दुखी है। और ये जो परिवार का जो हमको जितनी जानकारी मिली, इस परिवार के पास पिछले चार साल से विपत्ति के जो है बादल मंडराए हैं और जो भी तथ्य सामने आए हैं सन 2019 के बाद जिसके उन्होंने एक्सिस बैंक से कर्जा लिया है लगभग साढ़े तीन चार लाख का, लोकल लोगों से इन्होंने कर्जा लिया है तीन लाख का, कुछ दुकानों के भी कर्जे की बात सामने आई है और पिछले चार साल से इसकी फसलें बर्बाद हो रही है। फसल बीमा के भी लाभ किसान को नहीं मिला है और इन सारी चीज़ों से परेशान होकर के किसान को आत्महत्या के लिए मजबूर होना पड़ा।
शोक संतप्त जो परिवार है उस उसके सहयोग के लिए भाजपा के द्वारा क्या-क्या प्रयास किए जाएंगे?
हम भाजपा के लोग प्रयास करेंगे, सरकार से कहेंगे इसकी न्यायिक जांच होनी चाहिए। हम सरकार से मांग करते हैं कि इस गरीब परिवार को एक करोड़ का मुआवजा दे, इनका जो नाती है जो अभी बीएससी कर रहा है उसको सरकार में नौकरी दे। और इस तरह से सरकार अगर कहीं सच्चे मायने में किसान की हितैषी की बात करती है तो न्यायिक जांच कराए, एक करोड़ रुपया मुआवजा दे और गरीब परिवार जो गरीब इनका नौजवान जो नाती है उसको सरकार नौकरी दे।
हमारे साथ वर्तमान सांसद चुन्नीलाल साहू जी भी हैं, आइए उनसे जानते हैं कि राज्य सरकार के अलावा इस परिवार को केंद्र सरकार से भी क्या-क्या मदद उपलब्ध हो पाएगी, इसकी जानकारी लेते हैं। सर, बताएंगे कि राज्य सरकार से आपकी मांग तो जारी रहेगी, केंद्र सरकार से क्या-क्या इस परिवार को सहयोग प्राप्त हो सकता है?
देखिए, आप सबको मालूम है कि फसल बीमा में जिस प्रकार से राज्य सरकार खेल कर रही है, लगातार इस क्षेत्र में फसल बीमा मिलते आए हैं, लेकिन कई अनेकों गांव हैं, जैसे छुईहा है, ये गांव है, साल डबरी है, खैरट खुर्द है, ऐसे गांव जो असिंचित गांव हैं उसमें जो इनके बीमा कंपनी वाले हैं वो मिली भगत करके ऐसे गांव को छोड़ दिए हैं, जिनके कारण एक प्रकार से किसानों को फसल बीमा के लाभ से वंचित होना पड़ा है, जो एक मुख्य कारण है। फसल बीमा एक प्रकार से एक व्यापार के रूप में ले रहे हैं। हम लोग संघर्ष किए, पिछले बार 120 गांव छूटा रहा, संघर्ष किए, धरना दिए कलेक्टर ऑफिस में, तब कुछ गांव को मिला, लेकिन अभी भी इस वर्ष भी, गत वर्ष भी खैरट खुर्द है, साल डबरी है, छुईहा है, अनेकों गांव इस खल्लारी विधानसभा का फसल बीमा से वंचित होना पड़ा है।
राज्य सरकार जो है केंद्र सरकार की योजनाओं को एक प्रकार से रोकने की प्रयास कर रही है, किसानों तक पहुँच, पहुँचने में ये अड़ंगा बन रही है।
तो सर, केंद्र सरकार से क्या-क्या इन लोगों को सहयोग प्राप्त हो सकता है या आपके द्वारा कराया जाएगा, इस विषय में थोड़ा सा बताएंगे।
आपको तो बताया कि फसल बीमा जो है, फसल बीमा जो है केंद्र सरकार की योजना है। केंद्र सरकार के द्वारा और अनेकों गांव में जाइए आप, नर्रा क्षेत्र, कोमाखान क्षेत्र, अनेकों गांव में जाइए, किस प्रकार से किसान लाभान्वित हुए हैं केंद्र की योजनाओं से। इकाई तो हमारी राज्य सरकार होती है, कार्य का, कार्य एजेंसी राज्य सरकार, राज्य सरकार के अधिकारी अनावारी रिपोर्ट से लेकर सारी चीज़ प्रस्तुत करते हैं। उसके बाद राज्य सरकार अपना रिपोर्ट केंद्र सरकार पे भेजती है, उस आधार पे फसल बीमा यहाँ किसानों को प्राप्त होता है। अब यहाँ के जो फसल बीमा कंपनी ही इसमें घोटाला कर रही है, इसलिए ऐसे किसानों को तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है।
सबसे पहले तो जितनी भी सरकार गलत की है, बीमा कंपनी से बीमा क्यों नहीं कराती, ये विशेष मुद्दा है। दूसरी बात, किसान सम्मान निधि मिलना चाहिए, वो क्यों नहीं मिला? बीमा नहीं होने के कारण ये सब प्रॉब्लम हो रहा है। तो कुछ नियम परिवर्तन करने के कारण ये सरकार, राज्य सरकार के कारण ये सब गलती के कारण ये सब तकलीफ हो रहा है लोगों को।
देखिए, सर्वप्रथम तो इस bhupesh baghel के सरकार के कारण पूरे छत्तीसगढ़ में लगभग एक हज़ार के आसपास लोगों का आत-, लोगों ने आत्महत्या किया। छत्तीसगढ़ में ये धान खरीदी के नाम से, लोगों को कर्जा माफी के नाम से जो नौटंकी किया, उसका साक्षात उदाहरण इस गांव में ही देखने को मिल रहा है। हम यहाँ पर आए हैं परिवार के लोगों की संवेदना व्यक्त करने, लेकिन जो बातें छन कर आई है, बीमा योजना का लाभ जो सर्वे करवा करके जो करना चाहिए, प्रशासन के द्वारा जो करना चाहिए, माननीय सांसद जी का कई बार आग्रह हुआ, लोगों ने यहाँ पर लो वोल्टेज और बिजली के नाम पर आंदोलन भी किया, लेकिन किसानों की सरकार कहने वाला इस सरकार के द्वारा किसानों के अहित में जो हो सकता है किया गया, उसके कारण यहाँ का किसान आत्महत्या करने मजबूर हो गया, कर्ज में डूबा रहा। और आज इसका प्रेस में स्टेटमेंट आता है सरकार के लोगों के द्वारा कि इनके द्वारा कोई कर्जा नहीं लिया गया है। ऐसा झूठ ये अपने नेता, अपने आका को प्रसन्न करने उत्तर प्रदेश में जाकर के ये कोई दू-, दूसरी घटना होता हो उसके लिए इनके पास पैसा है, उसके प-, इन, उनके लिए बात करने, आवाज़ उठाने के लिए इनके पास समय है। माननीय मुख्यमंत्री जी, अगर इतने किसान हितैषी हो, अगर इतना ही किसान के आप हित में सोचते हो, तो आइए इस गांव में और गांव के लोगों के साथ अपनी संवेदना व्यक्त करते हुए, आ, कि यहाँ के समस्या को दूर करिए और जो परिवार आत्महत्या किया है उस परिवार की संवेदना को
नहीं सर, मृतक के द्वारा प्राइवेट बैंक से लोन लिया गया है। अब प्राइवेट बैंक से वो भी 2020 में लोन लिया गया और उस पर बोर का कार्य बहुत ज़्यादा कराया गया और बोर खनन फेल होने के चलते ये प्रमुख कारण रहा, ऐसा कहा जा रहा है।
वोल्टेज है
देखिए, बोर हुआ, कर्ज
बोर फेल हो रहा था सर बार बार।
बार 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 बोर फेल भी हुआ। चलिए, ये दुर्भाग्यजनक बात है, लेकिन लो वोल्टेज की समस्या को लेकर इन गांव के लोगों ने अब आंदोलन किया। जब विषय लो वोल्टेज का आया और खेती में उनको लगातार नुकसान हुआ, आप अगर किसान हितैषी सरकार हैं, ऐसा आपने bhupesh baghel, मैं अपने को स्वयं को आ, मैं किसान हूं बोलता है, तो ये तो बहुत ही गंभीर समस्या है कि इस जमाने में, किसी जमाने में यहाँ सन अंठानवे से पहले बड़ा बड़ा आंदोलन होता था, मुझे ध्यान है बागबाहरा का क्षेत्र में लो वोल्टेज के कारण बड़ी समस्याओं को आ, के बारे में जाना जाता था। लेकिन छत्तीसगढ़ राज बनी और छत्तीसगढ़ राज बनने के बाद जिस प्रकार से इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के द्वारा जो काम हुआ और माननीय डॉक्टर रमन सिंह जी के द्वारा भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जो काम हुआ, उसके बाद यहाँ लो वोल्टेज की समस्या और बिजली की समस्या लगभग दूर हो गई थी। लेकिन इस सरकार के द्वारा केवल भ्रष्टाचार के बाद कोई काम नहीं हो गया करने के कारण लो वोल्टेज की समस्या जैसी बहुत छोटी सी समस्या है, इसको इस सरकार ने दूर नहीं किया। उसके कारण यहाँ का किसान मजबूर होकर आत्महत्या कर लिया।
हम इस परिवार के लिए चाहते हैं कि इस परिवार के कोई भी एक लड़के या लड़की सदस्य को एक सरकारी नौकरी मिले सरकार की ओर से, और कम से कम 50 लाख रुपया का मुआवजा मिलना चाहिए इस परिवार को जो किसान आत्महत्या किया है। बहुत ही दुख और दर्द की बात है जो एक किसान कर्ज के चलते आत्महत्या किया है, तो उस, उस परिवार के प्रति हम सरपंच संवेदना व्यक्त करते हैं कि इस प्रकार से घटना हमारे इस विधानसभा गांव ग्रामीण अंचलों में हमारे क्षेत्र में नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये घटना बहुत दुख भरी होता है। कर्ज से परेशान था और इसको फसल बीमा या किसान सम्मान निधि नहीं मिल पा रहा है, तो ये एक काम छोटे-छोटे काम है जिसको शासन प्रशासन को ध्यान देना अति आवश्यकता है, क्योंकि एक छोटे किसान, एक ग्राम के आदमी कहाँ जाएगा, जाएगा तो जाएगा कहाँ, एक अधिकारी कर्मचारी के पास ही जाएगा। उस, उस, इसमें फर्ज और जिम्मेदारी बनता है जो सरकारी कर्मचारी हैं वो उन, ये छोटे-छोटे समस्याओं और को लेकर सरकार को ब-, बात में गंभीर होना चाहिए। हम चाहते हैं कि ऐसी समस्या और नहीं आना चाहिए और हम इस परिवार के प्रति सुख संवेदना व्यक्त करते हैं और मांग भी करते हैं कि 50 लाख के रुपये मुआवजा मिले और एक पर-, बच्चे को सरकारी नौकरी मिले।
भाजपा का प्रतिनिधिमंडल पहुंचा हुआ है जानकारी लेने के लिए। तो ये थी ये खबर। वीडियो जर्नलिस्ट सुमित सोनी के साथ मैं भास्कर राव।